तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम कैसे जो है ना पूरा हम इसका टेबल तैयार करेंगे, पूरी इसकी एक शीट तैयार करेंगे। आज मैं मैं आज मैं आपको बताऊंगा कि हमने कौन सा फार्मूला यूज़ करना है और इसको किस तरह से हम रेडी करेंगे, ठीक है। अच्छा, मोस्टली मैं ये करता हूँ कि मैं यहाँ से नोट पैड खोल लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं फार्मूला पहले से टाइप करके रख लेता हूँ, वी Vlookup, ठीक है, वो वैल्यू होगी इसको हम सर्च करेंगे, बल्कि पहले हम एक काम करते हैं, एक यूज़ कर लेते हैं। सबसे पहले देखें यहाँ पे हमने टाइप करना है इक्वल टू Vlookup. अभी पूछ रहा है कि भाई लुकअप वैल्यू कौन सी होगी, तो लुकअप वैल्यू में हम ये देंगे कॉमा। अभी बोले टेबल टेबल एरे कौन सा, टेबल एरे के लिए आप शीट वन पे जाओगे, आप इस पूरे को सिलेक्ट कर लो, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है कि भाई ये जो कस्टमर आईडी है, ये आपका जो पिछला जो टेबल बना हुआ है, ठीक है, उसमें इसकी कॉलम नंबर कौन सा है। तो आपको पता है कि सबसे पहला कॉलम जो कस्टमर आईडी का यानी वन, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा F A L S E false, यानी एक्यूरेट मैचिंग होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ये मेरे पास नॉट एप्लीकेबल आ रहा है, इसकी वजह ये है कि देखें ये जो मेरी जो शीट है ये जो है, ठीक है, ये शीट टू है और जो मेरा जो डेटा जो है, ठीक है, वो सारा ये वन है, शीट वन पे। ये देखें ये था कस्टमर आईडी का पहला टेबल है, कस्टमर नेम का दूसरा टेबल, ये नंबर यहाँ से सिलेक्ट होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके अब देख रहे होंगे कि मेरे फॉर्मूले में एक एरर आ रहा है कि यहाँ पे उसने शीट टू दिया हो, तो मैं इसको शीट वन करूँगा, ठीक है। ये देखें मेरी कस्टमर आईडी आ गई। अब मैंने क्या करना है, इस सारे फॉर्मूले को कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद मैंने यहाँ पे नोटपैड खोला था, इसमें पेस्ट कर लिया, ठीक है। अब जस्ट आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि जस्ट यहाँ पे पेस्ट करना है और यहाँ से आपने बस नंबर चेंज करते जाना है, ठीक है। अब कस्टमर आईडी का पहला नंबर था यानी पहला कॉलम था, कस्टमर नेम का दूसरा कॉलम है। ये देखें मैंने यहाँ से आके मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये जो है ये मेरा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पे पहले, ठीक है, वन था, यानी कस्टमर आईडी का टेबल जो है वो वन है और कस्टमर नेम का जो टेबल जो है वो टू है। मैं इसको टू करूँगा, बाकी सेम चीज़ें रहेंगी। ये सॉरी, इसको हमने शीट वन करना है और इसको हमने टू करना है, ये जो नंबर है फॉल्स से पहले, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट नंबर सेम वही तरीका है, कॉन्टैक्ट नंबर का टेबल थ्री है, तो ये देखें ये इसने वहाँ से कॉन्टैक्ट नंबर उठा लिया। रिसीविंग डेट वही तरीका है, और यहाँ पे आपने फोर कर देना है, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे आप देख रहे हैं नंबर शो कर रहा है, यहाँ से आपने जाना है जनरल के अंदर और यहाँ से आपने शॉर्ट डेट के ऊपर टिक करना है तो ये डेट आ जाएगी, ठीक है। अब डिलीवरी डेट नंबर फाइव, यहाँ से आपने जाना है इसको फाइव कर देना है, सेम वही तरीका है, यहाँ भी नंबर शो कर रहा है, आपने जाना है यहाँ से और ये शॉर्ट डेट इसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके अलावा यहाँ आएंगे आप, ठीक है। अब ये है नंबर सिक्स, ये नंबर सिक्स हो गया, ठीक है। ये नंबर सेवन, मैं इसको यहाँ पे आके नंबर सेवन कर देता हूँ और इसको मैं नंबर एट कर देता हूँ, ठीक है। ऐसे ही चलते जाएंगे, पूरा फार्मूला हमने ऐसे ऐड करना है। मैं इस वजह से ऐसे करता हूँ कि बार बार लिखने से बेहतर है कि एक ही बार बार इसको कॉपी करके रख लें, पेस्ट करें और जस्ट कॉलम का नंबर जो है ना वो चेंज करते जाएं, ठीक है। अब ये मेरे पास आ जाएगा number ten, front pocket number eleven वाला कॉलम है, ठीक है। और यहाँ पे आएगा नंबर ट्वेल्व, नंबर ट्वेल्व यहाँ आ जाएगा थर्टीन, यहाँ पे कॉलर टाइप जो है इसका नंबर फोर्टीन है, पेस्ट किया और ये फोर्टीन आ गया, ठीक है। और ये लास्ट नहीं बल्कि सेकंड लास्ट है, इसको हम करेंगे, ये आ गया फिफ्टीन, ठीक है, और ये आएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन, ठीक है। ये यहाँ तक जो <clears throat> इसकी हमारी शर्ट की जो मेजरमेंट थी वो सारी ऐड हो गई है। अब उसके बाद हम यहाँ जाते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं ये कौन सा था, बल्कि ये ऐड नहीं किया ना हमने, सिक्सटीन तक गए, ये भी रहता है, यानी ये आ जाएगा कॉलम नंबर सेवनटीन, ठीक है, और ये आ जाएगा एटीन, ठीक है, इसको हम क्लियर कर देते हैं और इन दोनों को मर्ज और सेंटर कर देते हैं। ठीक है, और ये आ जाएगा हमारे पास नाइनटीन, उन्नीस, बल्कि नहीं, ये यहाँ पे मैंने गलती कर दी है, मैंने दूसरे सेल को मर्ज कर दिया। ठीक है, मर्ज में ये दोनों आएंगे, पहले सबको हटाते हैं और फिर इन दोनों को मर्ज करते हैं और यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे हम कर देते हैं इसको 19 और ये मेरे पास आ जाएगा 20। ठीक है, तो ये मेरे पास जो पूरी जो शीट का है, यूँ कह सकते हैं जो निचोड़ था वो मैंने रेडी कर लिया। अब जस्ट इसको फॉर्मेट करना है और फिर ही उसके बाद ये शीट जो है ना रेडी के लिए, सॉरी इस्तेमाल करने के लिए रेडी हो जाएगी। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी अगली वीडियो में हम देखेंगे कि हम इसको कैसे फॉर्मेट करना है और इसको कैसे।